फ्रेंड्स, आपके फायदे की एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं। देखो, आपका मैकेनिक आपको जितना भी कन्विंस करे, जितना भी मनाने की कोशिश करे, जितना भी समझाए, एक ऐसा काम है जो कि आपको अपने bike या scooter में कभी भी नहीं कराना है, क्योंकि इस एक काम को कराने के बाद अक्सर क्या हो जाता है कि आप अपने bike या scooter से बिल्कुल परेशान रहते हो। तो देखो, दोनों तरह की गाड़ियों की मैं बात करने वाला हूँ। पहला है carburettor के साथ आने वाली bike और scooter, और दूसरा है F I fuel injected bike और scooter. लेकिन हम लोग शुरुआत करते हैं पहले यानी कि carburettor के साथ आने वाली bike और scooter के साथ। अब देखो, सबसे पहले आप यहां पे ध्यान दो, मैं आपको carburettor से रिलेटेड कुछ प्रॉब्लम्स के बारे में बताने वाला हूं। पहले आप इसे समझ लो, ठीक है। तो नंबर वन है carburettor में पेट्रोल का लीक करना। carburettor के किसी भी सेक्शन से अगर पेट्रोल लीक हो रहा है। नंबर टू है carburettor में वैक्यूम लीक यानी कि हवा का लीक होना। तीसरा है carburettor के पायलट जेट का जाम हो जाना। चौथा है कि carburettor सही अनुपात में, सही रेशियो में engine के सिलेंडर के अंदर में हवा और पेट्रोल को नहीं भेज रहा है, या तो हवा को ज्यादा भेज रहा है या तो पेट्रोल को ज्यादा भेज रहा है। आपने जो मिक्सचर वाला स्क्रू है उसे बार बार आप सेट करा रहे हो carburettor में, लेकिन ये प्रॉब्लम दूर नहीं हो रहा है। पांचवा है कि अगर carburettor की वजह से आपके bike या scooter engine स्टार्ट नहीं हो रहा है। छठा है कि carburettor की वजह से अगर engine स्टार्ट होने के बाद आप एक्सेलेरेटर ले रहे हो और engine क्या हो रहा है, बंद हो जा रहा है। सातवां है कि carburettor की वजह से आपने सब कुछ चेक कर लिया, सब कुछ ठीक है, लेकिन carburettor की वजह से अगर आपको चलती bike में झटका लग रहा है, आपको power का, acceleration का दिक्कत आ रहा है। अब देखो, सारे प्रॉब्लम्स मैंने carburettor वाले आपको समझा दी। प्रॉब्लम ये हो जाता है कि कई बार जब खास करके सर्विसिंग के वक्त आप अपने bike या scooter को लेकर मैकेनिक के पास जाते हो तो कुछ पैसे कमाने के चक्कर में मैकेनिक आपको क्या राय देता है कि भाई बहुत दिन हो गया है या बहुत पुराना हो गया है, ये सब कह के आपको कहता है कि एक बार आप carburettor को खुलवा के क्लीन करा लो, वॉश करा लो, मैं अच्छी तरह से क्लीन करके वॉश करके लगा दूंगा, आप देखना कि बहुत सारे प्रॉब्लम्स आपके दूर हो जाएंगे। तो जस्ट यहां पे मैं आपको ये राय देना चाहूंगा कि अगर आपका carburettor जो है वो कंपनी फिटेड है, एक बार भी नहीं खुला है, और जो भी प्रॉब्लम मैंने आपको बताया इनमें से कोई भी प्रॉब्लम आपके bike या scooter में नहीं हो रहा है, आपके bike या scooter का अगर carburettor फुल्ली फिटेड है और सही तरीके से अपने फंक्शन को परफॉर्म कर रहा है, तो आप अपने bike या scooter को मैकेनिक को कभी भी मत बोलना कि इसके carburettor को आप खोलो, इसे क्लीन करो। होता यह है कि जब एक बार कंपनी फिटेड carburettor अगर पूरी तरह से खुल जाता है, उसे क्लीन वगैरह करने के बाद, उसे वॉश वगैरह करने के बाद जब मैकेनिक उसे सेट करते हैं तो 99% केसेस में ऐसा ही होता है कि वो सही तरीके से सेट नहीं होता है। वो तो अच्छी तरह से फिट कर देंगे, मैं फिट की बात नहीं कर रहा हूं, लेकिन जब वो दोबारा से खोलने के बाद, वॉश वगैरह करने के बाद फिट करके दोबारा लगा देते हैं, तो उसके बाद मैक्सिमम bike या scooter में देखा गया है कि carburettor से रिलेटेड प्रॉब्लम शुरू हो जाता है। I am sure आप सबने भी इसे फेस किया होगा और मैं चाहता हूं कि आप लोग कमेंट भी करें, क्योंकि जब आप कमेंट करोगे अपने प्रॉब्लम को तो बाकी लोग पढ़ते हैं और वो इस चीज को रिलेट भी कर पाते हैं, समझ भी पाते हैं। तो जस्ट मेरा राय आपके लिए ये है कि अगर carburettor वाला प्रॉब्लम आपके bike या scooter में नहीं है तो जब तक कोई प्रॉब्लम क्रिएट नहीं हो रहा तब तक आप carburettor को क्लीन वगैरह वॉश वगैरह मत करवाना, carburettor में कोई बहुत ज़्यादा छेड़छाड़ मत कराना। ठीक है, मैकेनिक को नॉलेज होता है, ऊपरी ऊपरी मैं बात नहीं कर रहा हूँ, आइडलिंग स्क्रू को चेक कर लेना या उसे सेट कर देना, mileage को सेट कर देना, इन सब चीज़ों की बात नहीं कर रहा हूँ। लेकिन carburettor को खोल के दोबारा लगाने के बाद क्या होता है कि जो प्रॉब्लम है नहीं वो सारे प्रॉब्लम में क्रिएट होने लगते हैं। तो पूरे एक्सपीरियंस के साथ और अपनी पूरी जिम्मेदारी के साथ मैं ये आपको रिकमेंड करने वाला हूं कि इस तरह का कोई भी काम जब तक carburettor में प्रॉब्लम नहीं हो आप बिल्कुल भी नहीं कराएं। वीडियो आपको अभी तक अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को लाइक जरूर से कर दे। आजकल थोड़ा लाइक कम हो गया है तो आप लोग लाइक कर दिया करो, इससे थोड़ा मोटिवेशन मिल जाता है इस तरह के नए नए टॉपिक से वीडियो बनाने के लिए। और हाँ, अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से दबा दे। चलिए अब बात करते हैं फ्यूल इंजेक्टेड bike और scooter की। तो आपको ये तो पता ही होगा कि भाई इस तरह के अभी के जो गाड़ियां आ रही है वहां पे ईसीयू यानी कि engine control unit होता है। कई बार क्या होता है कि ईसीयू में किसी तरह का कोई गड़बड़ हो जाता है, सिस्टम एरर वहां पे होता है। कई बार बहुत सारे सेंसर्स अभी के टाइम पे जो bike या scooter आते हैं वहां पे दिया जाता है, तो उनमें किसी न किसी तरह का एरर हो जाता है, वो अपने फंक्शन को सही से परफॉर्म नहीं करते हैं। अब देखो प्रॉब्लम क्या होता है और आपको कौन सा काम नहीं कराना मैं आपको समझाता हूँ। आज के टाइम पे मैकेनिक क्या करते हैं कि जो हमारा इस तरह की गाड़ियाँ होती है वहां पे ओबीडी जो स्कैनर होता है उसे लगा देते हैं और उसके बाद सिस्टम में चेक करते हैं कि भाई क्या प्रॉब्लम है, क्या प्रॉब्लम नहीं है, कौन सा सिस्टम सही से काम कर रहा है, नहीं काम कर रहा है, ये सारी चीज़ों को चेक करते हैं। अब चेक करने में कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैं मना नहीं कर रहा हूं कि आप नहीं चेक कराओ, आप खुद से घर में भी चेक कर सकते हो, वहां तक ठीक है। लेकिन मैकेनिक गलती क्या करते हैं आप समझो। अक्सर मैकेनिक क्या करते हैं कि जब इस तरह की चीज़ों को चेक करते हैं उसके बाद जो हमारा ईसीयू का सिस्टम है उसे क्या कर देते हैं, फुल्ली रीसेट कर देते हैं, या जो कोडिंग है वहां पे कोडिंग को कर देते हैं। कोई एरर है उसे गलत तरीके से क्या कर देते हैं कि क्लियर कर देते हैं। वो एरर वहां पे शो तो नहीं होगा लेकिन वो एरर जो है वो सिस्टम में हमारे जो ईसीयू है वहां पे बना हुआ होता है। मैंने आपको कई बार समझा दिया कि भाई अभी के टाइम पे जो bike या scooter आते हैं वो जो है वो मैकेनिकली कम और इलेक्ट्रॉनिकली ज्यादा कंट्रोल होते हैं। यहाँ पे बहुत सारे इलेक्ट्रिकल सिस्टम को दे दिया गया है। तो जब मैकेनिक उस ओबीडी स्कैनर के हेल्प से आपके ईसीयू के सिस्टम में किसी भी तरह का कोई छेड़छाड़ कर देता है, फोर्सफुली वहां पे कोई भी चेंजेस को कर देता है, जो कि सिस्टम भी बता रहा है कि भाई एरर है उसे नहीं करना, उसे ठीक करने के बाद चेक करना, लेकिन वो क्या करते हैं कि वहां पे उसी का रीसेट कर देते हैं। उसके बाद क्या हो जाता है कि प्रॉब्लम बहुत सारे क्रिएट होने लगते हैं। और मैं फिर से आपसे कहूँ कि भाई अगर इस तरह का कोई प्रॉब्लम आप फेस कर रहे हो तो आप इस वीडियो में कमेंट जरूर से करें, क्योंकि आपके कमेंट को पढ़ के मैं उस टॉपिक के ऊपर भी अलग से वीडियो अपलोड करता हूं। तो कोई प्रॉब्लम आ रहा है तो आप कमेंट जरूर से करें। तो जस्ट मैं यहाँ पे आपको ये राय देना चाहूंगा कि अगर सिस्टम से रिलेटेड, ईसीयू से रिलेटेड अगर कोई प्रॉब्लम आ रहा है, कोई बड़ा प्रॉब्लम क्रिएट हुआ है, चाहे आपने चेक किया हो चाहे आपके लोकल मैकेनिक ने चेक किया हो, तो जस्ट मैं आपको ये एडवाइस अपने तरफ से देना चाहूंगा कि इस तरह के सिस्टम के किसी भी छेड़छाड़ आप लोकल गैराज में नहीं कराएं, आप बाकी सारे काम कराएं। मैं किसी काम के लिए आपको मना नहीं कर रहा हूं, जो आपको कराना आप जहां से कराना कराएं, लेकिन अगर किसी तरह का ईसीयू का प्रॉब्लम आ रहा है तो जस्ट मेरे तरफ से आपके लिए रिकमेंडेड होगा कि आप ऑथोराइज service सेंटर चल जाए और वहां पे जाके उस सिस्टम का जो प्रॉब्लम है उसे ठीक कराने की कोशिश करें।
वो आपके लिए ज़्यादा बेहतर हो जाएगा। लेकिन अगर आप छेड़छाड़ गलत तरीके से गलत जगह पर करा दोगे तो फिर आप हमेशा परेशान रहते हो जब तक कोई अच्छा मैकेनिक या कोई अच्छा जो टेक्नीशियन वगैरह है उस चीज़ को नहीं पकड़ता है और फिर पुराने में जाके उस एरर को ठीक नहीं करता है, तब तक आपको प्रॉब्लम होते रहेगा। तो जस्ट ये दो एडवाइस मेरे आपके लिए है कि भाई carburettor में प्रॉब्लम है तभी उसे क्लीन कराए और ईसीयू में अगर कोई बड़ा प्रॉब्लम आ रहा है तो उसे सही जगह से ठीक कराए, ये आपके लिए बहुत ही बेहतर होगा। और इसके वजह से बहुत सारे लोग अक्सर परेशान हो जाते हैं। तो उम्मीद है कि आज की इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आएगी। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर से कर दे। वीडियो के बारे और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से दबा ले ताकि आने वाले इंपॉर्टेंट वीडियोस के अपडेट आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिलते रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.